तो आज हम बनाने वाले एक ऐसा होममेड साबुन जिसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं होंगे और जिसे यूज़ करने के बाद आपके चेहरे पे के मुहासे, डार्क स्पॉट्स और एक्ने तुरंत ही गायब होने वाला है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले लिए हैं नीम के पत्ते। आप सभी को पता ही होगा कि नीम कई औषधीय गुणों से भरा हुआ है। शायद इसी कारण से हमारे जो दादी नानी थे वो नीम का इस्तेमाल किया करते थे। ये आपके स्किन के साथ साथ आपके बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एलोवेरा, उसे मैं थोड़ा कट कर लूँगी। अब एलोवेरा और नीम के पत्तों को हमें मिक्सी जार में डालकर अच्छे से एक पेस्ट बनाना है। और साबुन बनाने के लिए मैंने अमेज़ॉन से ग्लिसरीन का सोप बेस ऑर्डर किया था। इसमें भी कोई केमिकल्स नहीं है, तो इसे मैं क्यूब्स में कट कर लूँगी। इतने सोप बेस से हमारे तीन बड़े साबुन बन जाएंगे। अब हमें इसे मेल्ट करना है, तो मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। उसके अंदर हम ये सोप वाला बर्तन रख देंगे और धीमी आंच में एक दस मिनट के लिए इसे मेल्ट होने देंगे। ये बड़ी आसानी से मेल्ट हो जाता है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब ये बेस अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे एलोवेरा और नीम का पेस्ट। साथ ही साथ मैं यहाँ पर एक चम्मच हल्दी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये घर की पीसी हुई हल्दी है। अब बाज़ार की केमिकल वाली हल्दी का इस्तेमाल ना ही करें तो अच्छा है। हल्दी की वजह से आपके चेहरे का रंग निखर के आएगा। साथ ही साथ मैं इसमें डाल रही हूँ एक कैप्सूल विटामिन ई की। विटामिन ई आपके चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आने देगी और स्किन टाइट करने में ये बहुत ही ज़्यादा मदद करेगी। साथ ही साथ विटामिन ई की वजह से आपके जो डार्क सर्कल्स है, आंखों के नीचे जो कालापन है, वो बहुत कम हो जाएगा। और चार पांच ड्रॉप्स मैं यहाँ पर इसेंशियल ऑयल के डाल रही हूँ। आपके पास जो भी ऑयल है आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं टी ट्री इसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस इसेंशियल ऑयल में बहुत ज़्यादा एंटीबैक्टीरियल गुण रहते हैं, इस वजह से ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन से हमें दूर रखेगा। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक मोल्ड में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये मोल्ड भी अमेज़ॉन से ही ऑर्डर किया हुआ है, तो इसमें मैं ये मिक्सचर डाल दूँगी और इसे बस हमें आधे से एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रखना है ताकि ये सोप अच्छे से सेट हो जाए। और एक घंटे के बाद आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। इसका कलर भी बहुत ही खूबसूरत आया है। अब मैं आपको इसे यूज़ करके दिखाती हूँ। तो पानी के साथ मैंने इसे हाथों पे लगा लिया है और इसे चेहरे पर लगा रही हूँ। बहुत ही अच्छे तरीके से ये झाग हो रहा है। और ठंडे पानी से फेस धोने के बाद आप देख सकते हो मेरी स्किन बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो गई है। आपको एक यूज़ में ही इसका फ़र्क दिख जाएगा। आप इस साबुन को बाल धोने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही नेचुरल तरीके से बनाया गया है, इसलिए इससे कोई भी घाटा नहीं होने वाला है। तो ज़रूर से ये नेचुरल होममेड सोप घर पर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए कि आपको ये फ़ायदेमंद रहा कि नहीं।